नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel crypto Rathore में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे, बहुत बड़ी न्यूज़ है जेबपे के बारे में। जेबपे ब्लॉग के ऊपर आ रही है और 28 ऑफ सितंबर को यह न्यूज़ मार्केट में आई थी। तो इस न्यूज़ में क्या है कि जो भी इंडियन यूज़र्स हैं जेबपे, जो कि India का बहुत बड़ा एक्सचेंज है, क्रिप्टो एक्सचेंज, अभी न्यूज़ आई है कि शट डाउन हो गया है, क्लोज हो गया है और जो काफ़ी कस्टमर्स हैं इसके वो सब पैनिक हो रहे हैं कि जेबपे क्लोज हो गया तो उनका जो Bitcoin वहाँ पर था और जो कॉइन्स Tradiing कर रहे थे वहाँ पे जस्ट लाइक एक्सचेंज, तो उनका अब क्या होगा। तो इसके बारे में दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे। जो न्यूज़ है उसके माध्यम से हम आपको एग्जैक्टली बताएंगे। जितने भी मार्केट में जो न्यूज़ आ रही है उसको एनालिसिस करने के बाद जो एक्चुअल में क्या है उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ताकि आपको time to time genuine news और करेक्ट न्यूज़ और करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं अभी। तो Zebpay bitcoin and crypto currency exchange है जो कि India का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, पिछले तीन साल से कंटिन्यूस चला चल रहा था और इसका जो प्राइसिंग लेवल था, जस्ट लाइक फॉर एग्जांपल जैसे Bitcoin का प्राइस दो लाख था तो इनके इनका जो प्राइस का फ्लक्चुएशन था वो दो लाख पचास हज़ार साठ हज़ार के करीब था। यानी कि जेबपे ने इससे पहले काफ़ी प्रॉफिट कमाया था और जेबपे की जो टीम थी इससे पहले काफ़ी प्रॉफिट में थी जब तक आरबीआई और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर बैन नहीं लगाया। जैसे ही अप्रैल में आरबीआई ने सर्कुलर जारी किया कि जितने भी बैंक्स हैं वो क्रिप्टो करेंसी का जो एक्सचेंज है वो आईएनआर में, फिएट करेंसी में एक्सचेंज है, जो लेन देन जो भी बैंक्स हैं क्रिप्टो से नहीं करेगा और आईएनआर से बीटीसी बाई नहीं कर पाएंगे। तो अप्रैल से वो लागू हो गया था। उसके बाद क्या था कि जेबपे ने आईएनआर जो डिपॉजिट करते थे वहाँ से हम Bitcoin परचेज करते थे वो बंद कर दिया था। तो उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, जेबपे ने वो क्लोज़ कर दिया आरबीआई के सर्कुलर के माध्यम से, जो भी गाइडलाइन बनी गवर्नमेंट की। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में अभी इसकी जो हियरिंग है वो चल रही है और आने वाले दो से तीन महीनों में शायद हो सकता है पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ जाए। तो अब कंडीशन ये है कि जेबपे ने जो एक्सचेंज क्लोज किया है इसके पीछे दो रीज़न है। फर्स्ट रीज़न ये है कि एक तो आईएनआर क्लोज कर रखा है, सेकंड रीज़न ये है कि इसके पास जितने भी जो एक एक्सचेंज के अंदर ये कन्वर्ट हुआ है और इस एक्सचेंज में काफ़ी कॉइन इन्होंने लिस्टेड किए हैं और उनकी Tradiing हो रही है बीटीसी से सेल एंड बाई। तो अभी जो क्लोज किया है उन्होंने वो यह किया है कि आप जेबपे के अंदर नया बीटीसी डिपॉजिट नहीं कर सकते और जो Tradiing पार्ट है और जितने भी वॉलेट बने हुए हैं वहाँ पे आपके जो कॉइन्स हैं वो ऐसे के ऐसे रहेंगे। उन कॉइन्स को आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। जो कॉइन के वॉलेट हैं वो क्लोज नहीं किए हैं और उस वॉलेट को <clears throat> आप अपने जो कॉइन है कहीं भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। और इन्होंने बीटीसी और आईएनआर का जो है क्लोज वो कर रखा है कि एक्स्ट्रा बीटीसी अब ये वहाँ पर नई डिपॉजिट करेंगे, जो भी पेंडिंग रिक्वेस्ट है वो कैंसिल कर दी जाएगी, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि जो जैसा कि आप इस न्यूज़ में देख रहे हैं, जो कि रेगुलेटरी क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेटरी बैंकिंग प्रॉब्लम्स जो आ रही थी, इसके कारण इन्होंने जो भी डिजिटल एसेट्स और पावर यहाँ से पब्लिक ब्लॉकचेन के द्वारा अर्निंग हो रहा था, उसके माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताना चाहता हूँ कि एक्चुअली में हुआ क्या है। जैसे बिट्रेक्स एक्सचेंज, बाइनेंस एक्सचेंज, कोकॉइन और बिटमैक्स, जितने भी पॉपुलर एक्सचेंज है वहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा है, क्योंकि वो जो पॉपुलर एक्सचेंज है, बाइनेंस हो गया, बिट्रेक्स हो गया, ये वर्ल्ड पॉपुलर फेमस एक्सचेंज है, वहाँ पे लोग ज़्यादा Tradiing करते हैं बजाय कि जेबपे पे। तो हुआ क्या है कि जेबपे का जो Tradiing वॉल्यूम है वो डाउन हो रहा है और जेबपे के पास डेढ़ सौ से दो सौ जो प्रोफेशनल टीम इन्होंने हायर की थी अपना एक्सचेंज कन्वर्ट करने के बाद, उनका वहाँ पे लॉस हो रहा है, ठीक है। उसकी जो टीम है अभी जेबपे के पास आईएनआर तो आ नहीं रहा, जब आईएनआर आ रहा था तो जेबपे प्रॉफिट में थे, उस टाइम सब कुछ चल रहा था। जैसे ही कोर्ट ने बैन किया, आरबीआई ने बैन लगाया, उसके बाद से इन्होंने एक्सचेंज में कन्वर्ट कर लिया। जैसे ही इन्होंने एक्सचेंज में कन्वर्ट किया, उसके बाद से क्या होगा कि यहाँ पर उनके पास फंड की जो है वो कमी आ गई है। उसके द्वारा इन्होंने अपना जो एक्सचेंज है वो शट डाउन करने का फ़ैसला किया है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके कॉइन्स और वॉलेट्स वहाँ पे बने हुए हैं तो आपके एज it is जो भी चीज़ें हैं वहाँ पर मिल जाएगी आपको, और आप अपना कॉइन वहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या आने वाले टाइम में आपको अच्छी न्यूज़ आ सकती है, ठीक है दोस्तों। और पैनिक होने की इसमें कोई ज़रूरत है नहीं कि हो सकता है कि आने वाले टाइम में जैसे प्राइस का जो मैनिपुलेशन है वो चल रहा है, और आने वाले टाइम में और प्राइस डाउन हो जाए और हो सकता है दोबारा से सब कुछ एक्टिवेट हो जाए, स्मूथली हो जाए, लेकिन ये फ्यूचर की प्रोडक्शन है, उसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते। तो फ़िलहाल जो चीज़ है वो यही है कि आपका जो अमाउंट पड़ा है वो वहाँ पे सेफ़ है, और नए जो बीटीसी डिपॉजिट है, आईएनआर डिपॉजिट है, वो वहाँ पे अभी है नहीं। और आपने जो बाई कर रखा है बीटीसी से, जितने भी कॉइन बाई कर रखे हैं वो जो वॉलेट है वहाँ पे एज it is बना रहेगा और उसको आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं कभी भी अपनी दूसरे एक्सचेंज के ऊपर, ठीक है दोस्तों। तो जो भी इसमें न्यूज़ दे रखी है 28 सितंबर की न्यूज़ है, और क्रिप्टो टू क्रिप्टो ऑर्डर्स जो हैं और क्रिप्टो टू क्रिप्टो वो वहाँ पे चलता रहेगा, और जो भी टोकन्स है वो आपके जेबपे वॉलेट में रहेंगे, और no new order will be accepted until further notice. अभी जो नया नोटिस है उसका आने का ये इंतज़ार कर रहे हैं, कोर्ट का क्या डिसीजन आता है, उसके बाद ही ये जो नए कॉइन्स है और टोकन्स है वो अपने वॉलेट में क्रिएट करेंगे या नया कॉइन ऐड करेंगे वहाँ पर। उससे पहले ये कुछ नहीं करेंगे। ये जो न्यूज़ थी वो यहाँ पे हमने आपको बता दी है। तो आशा करता हूँ कि आपको पैनिक होने की भी ज़रूरत नहीं है। सारी जो न्यूज़ है जेबपे के बारे में वो आपको डिक्लेयर हो गई है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे डिस्क्रिप्शन में जो दे रखा है क्रिप्टो राठौड़ से रिलेटेड पेज, लाइक, ट्विटर, सब कुछ आप सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much दोस्तों।